आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न लाए हैं और एक एक नंबर के आते हैं, दस प्रश्न आते हैं आपके पास परीक्षा में। तो चलिए, अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए ताकि अन्य बच्चों को भी फ़ायदा हो जाए। ठीक है बच्चों, और आप देखिए इनसे समझ लीजिए, इसकी PDF भी मैं अंतिम वीडियो में उपलब्ध करवा दूंगा, PDF आप DOWNLOAD कर लेना, फिर से पढ़ लेना। ठीक है, तो बहुत important rachnayen हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की कौन सी रचना नहीं है? तो सभी जानते हैं प्रिय प्रवास। तो प्रिय प्रवास है किसकी? ठीक है, तो भारतेंदु की देखिए प्रेम फुलवारी, प्रेम प्रलाप, प्रेम सरोवर है। ये प्रिय प्रवास जो है ये हरिऔध जी की है और हम बता चुके हैं ये खड़ी बोली हिंदी की प्रथम रचना, प्रथम महाकाव्य माना जाता है। ठीक है, फिर आता है प्रेम तरंग के रचनाकार। तो प्रेम तरंग के रचनाकार कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। दान लीला भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। प्रेम माधुरी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। और भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित ग्रंथ प्रेमाश्रु वर्षण, ठीक है, अब हम बता दें मुकुल किसकी है? मुकुल भैया सुभद्रा कुमारी चौहान जी की है। युगधारा नागार्जुन की है। समर्पण रामावतार त्यागी की है। कृष्ण चरित्र के रचयिता ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। प्रेम मालिका भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। जगन्नाथ दास रत्नाकर द्वारा रचित विनय पत्रिका तुलसीदास की है। वैदेही वनवास, वैदेही वनवास किसकी है? hariaudh जी की है। छत्रसाल दशक किसकी है? जानते हो, भूषण की है। उद्धव शतक जो है ये जगन्नाथ दास रत्नाकर जी की है। गंगा अवतरण भी जगन्नाथ दास रत्नाकर जी की रचना है। श्रृंगार लहरी जगन्नाथ दास रत्नाकर जी की रचना है। ठीक है, जगन्नाथ दास रत्नाकर द्वारा रचित गया रच, लिखा गया काव्य कौन सा है? हिंडोला। ठीक है, हिंडोला जगन्नाथ दास रत्नाकर। आप नोट करते रहिए वन लाइनर में। समालोचना दर्श जगन्नाथ दास रत्नाकर। महाकवि जगन्नाथ दास रत्नाकर द्वारा रचित ग्रंथ है हरिश्चंद्र। ठीक है, हरिश्चंद्र अगर किसी ने लिखा था वो लिखा था जगन्नाथ दास, महाकवि जगन्नाथ दास रत्नाकर द्वारा रचित ग्रंथ हरिश्चंद्र है। कलकाशी के रचनाकार जगन्नाथ दास रत्नाकर हैं, कलकाशी। ठीक है, गंगा लहरी और विष्णु लहरी ये भी जगन्नाथ दास रत्नाकर के हैं। ठीक है, फिर है जगन्नाथ दास रत्नाकर द्वारा रचित रत्नाष्टक, ये रत्नाष्टक है। सरोज स्मृति निराला की है, याद कर लीजिए निराला की है। अपरा अणिमा सुमित्रानंदन पंत जी की हैं। वीराष्टक जगन्नाथ दास रत्नाकर की है। उद्धव शतक जगन्नाथ दास रत्नाकर की है। और फिर है जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है गंगा अवतरण। ठीक है, गंगा अवतरण। प्रेम माधुरी जानते ही हो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की है। साहित्य लहरी सूरदास की, रामलला नाचू तुलसीदास जी की है।
प्रिय अयोध्या सिंह उपाध्याय hariaudh जी की रचना कौन सी है? प्रिय प्रवास है, ठीक है। चुभते चौपदे, चोखे चौपदे, रस कलश, ठीक है, ये सब किसकी है? अयोध्या सिंह उपाध्याय hariaudh जी की। चोखे चौपदे, चुभते चौपदे, वैदेही वनवास अयोध्या सिंह उपाध्याय hariaudh जी की है, ये भी याद कर लीजिए। और रसकलश प्रिय प्रवास ये भी अयोध्या सिंह उपाध्याय hariaudh जी की है, ठीक है। और निम्नलिखित में से उस ग्रंथ का नाम लिखिए जो hariaudh जी का नहीं है। तो चित्राधार किसका है? ये प्रसाद जी का है, ये hariaudh जी का नहीं है। मैथिली शरण गुप्त ने लिखा है क्या? साकेत लिखा है भैया, साकेत लिखा है। भारत भारती किसने लिखा? मैथिली शरण गुप्त, बहुत पूछा जाता है। द्वापर मैथिली शरण गुप्त। फिर निम्नलिखित में से कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की नहीं है? तो रस कलश किसकी है? अभी बताया hariaudh जी की है। कुड़ाल गीत मैथिली शरण गुप्त ने लिखा। मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित काव्य ग्रंथ यशोधरा है। जयद्रथवध मैथिली शरण गुप्त ने लिखा है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। झंकार सिद्धराज काव्य ग्रंथ के कवि कौन से हैं? मैथिली शरण गुप्त है। मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित है प्रदक्षिणा, ठीक है, प्रदक्षिणा, मिलन यामिनी, मधुशाला, मधुकलश, ये सब हरिवंश राय बच्चन जी की हैं। अनघ और नहुस मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित है, ठीक है। झरना काव्य ग्रंथ के कवि हैं। झरना किसने लिखा? जयशंकर प्रसाद, बहुत पूछा जाता है। कामायनी जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद की रचना लहर, ठीक है। सामधेनी किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर की है। रेणुका हुंकार रामधारी सिंह दिनकर की है। जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित काव्य ग्रंथ है, काव्य ग्रंथ आंसू चिदम्बरा पंत की है। युगांतर वाणी ये सब पंत की। चित्राधार जयशंकर प्रसाद जी की है। किस कवि काव्य ग्रंथ की रचना जयशंकर प्रसाद द्वारा नहीं की गई है? तो यामा, यामा किसकी है? फिर महादेवी वर्मा जी की है। और निम्नलिखित में से किस काव्य ग्रंथ के रचनाकार जयशंकर प्रसाद जी हैं? तो सभी के चित्राधार, कामायनी, कानन कुसुम, आंसू, झरना, ये सब जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित हैं। कौन सी रचना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की है? ठीक है, राम की शक्ति पूजा निराला की है। रसिक प्रिया केशवदास की है। राग गोविंद मीराबाई की, रसकलश hariaudh की है। तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना परिमल, परिमल निराला की है, ठीक है। ग्राम्या, युगांतर, स्वर्णकिरण ये पंत की है। गीतिका निराला की रचना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा लिखा गया महाकाव्य कौन सा है? राम की शक्ति पूजा। सरोज स्मृति के कवि का नाम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। देखिए सरोज स्मृति में सरोज जो थी एक शोक गीत है, ठीक, पूछा जा सकता है, ये शोक गीत है और इसके रचयिता निराला जी थे और इनकी बेटी का नाम सरोज था।
फिर प्रश्न आता है कि निराला द्वारा रचित कुकुरमुत्ता, उत्तरा जानते हो, मैथिली शरण गुप्त, लोकायतन पंत की है, वाणी पंत की है। अणिमा के रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अपरा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अर्चना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ऐसे, ठीक है। पंत की रचना कौन सी नहीं है? युगधार नहीं। सुता पंत की रचना है पल्लव, आंसू, गीतिका, उर्वशी, उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर की है। गीतिका, गीतिका किसकी है? निराला की है। और आंसू किसकी है? जयशंकर प्रसाद की है। तो ओरिजिनल रचना इनकी पल्लव है। कौन सी रचना सुमित्रानंदन पंत की नहीं है? आंसू किसकी है? प्रसाद की है। लोकायतन के कवि हैं, लोकायतन निराला, तो सुमित्रानंदन पंत की नहीं है, नहीं पर ज़्यादा ध्यान देना आपको है। सुनहले शैवाल, सुनहले शैवाल इनकी रचना नहीं है। युगवाणी, चिदम्बरा, लोकायतन ये है, सुनहले शैवाल नहीं है। कला और बूढ़ा चांद ये भी पंत की रचना है। सुमित्रानंदन पंत की रचना नहीं है। परिमल, परिमल किसकी है? निराला की है। युगपथ उत्तरा पंत की है, सुमित्रा पंत द्वारा रचित है। ऊपर सभी युगवाणी, युगांत, ग्राम्या किसके द्वारा? पंत की रचनाएं हैं, बहुत पूछी जाती हैं। निम्नलिखित में से उस काव्य ग्रंथ का नाम लिखिए जिसमें उनकी सांस्कृतिक एवं दार्शनिक विचारधारा व्यक्त हुई है, लोकायतन में। निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है? कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है? उर्वशी, रामधारी सिंह दिनकर की, जैसा जानते हैं। महादेवी वर्मा की रचना है सांध्य गीत, ठीक है। कानन कुसुम जयशंकर प्रसाद की है, प्रेम पथिक जयशंकर प्रसाद की है, प्रेम फुलवारी भारतेंदु जी की है। समझ गए आप। रश्मि काव्य संग्रह किसका? रश्मि महादेवी वर्मा का है। महादेवी वर्मा द्वारा लिखा गया काव्य ग्रंथ है निहार हरी घास पर क्षण भर, ये अज्ञेय का है। गीत फरोस भवानी प्रसाद मिश्र का है, ठीक है। द्रौपदी पता नहीं है। दीप शिखा की रचना किसके द्वारा की गई है? महादेवी वर्मा, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। देखिए हम आपके लिए एक मॉडल पेपर लेकर आएंगे, खुद का बनाया हुआ, मैं स्वयं बनाऊंगा, उसको बना रहा हूं फिलहाल, दो चार दिन में आपको मिल जाएगा। मॉडल पेपर है और उससे लगभग आप अगर पढ़ेंगे तो उससे बहुत ज़्यादा आपको फायदा होने वाला। मैंने चुन चुन के महत्वपूर्ण क्वेश्चन रखे हैं उसमें, ठीक है, तो टेंशन मत लीजिए हम, है ना। संधिनी काव्य संग्रह काव्य ग्रंथ की रचना की है महादेवी वर्मा ने, संधिनी, ठीक है। और निम्नलिखित की में से किसकी रचना महादेवी वर्मा के द्वारा नहीं की गई? तो झरना देखिए जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है, इनके द्वारा नहीं है।
रामधारी सिंह दिनकर का काव्य संग्रह कौन सा है? काव्य संग्रह सामधेनी, ठीक है, काव्य संग्रह की बात की जा रही है तो कामधेनी। अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर, दिनकर और नारीश्वर ये ध्यान रखिए, ट्रिक हो जाएगी। परशुराम की प्रतीक्षा रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर की रचना है नीम के पत्ते, आलवाल, ये सब दिनकर की रचनाएं हैं। पल्लव पंत की है, वीणा पंत की है। तो रेणुका काव्य रचना के कवि का क्या नाम है? रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर की हुंकार है, ठीक है। कालजयी कुंवर नारायण की है, धूप के धान गिरिजा कुमार माथुर की है और चित्राधार जयशंकर प्रसाद की है। रसवंती के रचनाकार कौन है? दिनकर हैं। रसवंती के दिनकर हैं। रामधारी सिंह दिनकर की रचना कुरुक्षेत्र है। फिर है रश्मिरथी, अरे बहुत महत्वपूर्ण है रश्मिरथी, बहुत बार पूछा जाता है। ये कर्ण के जीवन पर आधारित खंडकाव्य है रामधारी सिंह दिनकर जी का। अब बात पूछी जा रही है अज्ञेय की रचना नहीं है दूध बताशा, ठीक है। सुनहरे सवाल, हरिघास पर क्षणभर और आंगन के पार द्वार, ये अज्ञेय की रचना है, दूध बताशा नहीं है। रामनरेश त्रिपाठी की दूध बताशा है। और ये देखिए अज्ञेय की रचना हरिघास पर क्षणभर है, हुंकार, कुरुक्षेत्र और रश्मिरथी दिनकर की है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना अज्ञेय की नहीं है? तो रेणुका, ठीक है, किसकी है? दिनकर की है। अज्ञेय की रचना नहीं है प्रलय सृजन, ठीक है, ये अज्ञेय की रचना नहीं है। भग्नदूत, पूर्वा और तार सप्तक ये अज्ञेय की है, लेकिन प्रलय सृजन नहीं है। इंद्रधनुष रौंदे हुए ये, ये भी अज्ञेय की रचना है, बहुत बार पूछी जाती है। और अज्ञेय द्वारा रचित ग्रंथ है अरिवो करुणा प्रभामयी, ठीक है। भस्मांकुर चेतना सतरंगिनी, ये जो है प्रयोगवादी कविताएं हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अज्ञेय की रचना नहीं है? पल्लव, पल्लव पंत की है, बावरा है अज्ञेय की, पूर्वा है अज्ञेय की, सुनहले सवाल अज्ञेय की, महावृक्ष के नीचे पहले मैं सन्नाटा बुनता हूँ, इसके भी रचनाकार अज्ञेय हैं। कर्णफूल और प्रवासी के गीत नरेंद्र शर्मा बहुत बार पूछा जाता है, नरेंद्र शर्मा को अधिक पूछते हैं। भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है गीत फरोश, मैं गीत बेचता हूँ, मैं तरह तरह के गीत बेचता हूँ, आपको बीए फाइनल में मिलने पढ़ने को मिलेगी। और त्रिकाल संध्या और कालजयी की रचना कौन है? भवानी प्रसाद मिश्र। और कालजयी के कुंवर नारायण भी हैं, नचिकेता के जीवन पर आधारित है। गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा रचित कौन सा है? चांद का मुंह टेढ़ा, गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा रचित है। और गिरिजा कुमार माथुर द्वारा रचित है धूप के धान, ठीक है, शिलापंख चमकीले धूप के धान, ये गिरिजा कुमार माथुर के हैं। निहार जानते हो महादेवी के, हेमतरंगिणी माखनलाल चतुर्वेदी का है, युगचरण ये पता नहीं है। शिलापंख चमकीले गिरिजा कुमार माथुर, कनुप्रिया धर्मवीर भारती की रचना है। देशांतरो ठंडा लोहा धर्मवीर भारती की रचना है, ठीक है।
और फिर धर्मवीर भारती ने लिखा अंधा युग, अंधा युग महाभारत पर आधारित है, ये भी धर्मवीर भारती ने लिखा है। और कितनी नावों में कितनी बार बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अज्ञेय ने लिखा है, ठीक है, कितनी नावों में कितनी बार। तो आपको कैसा लगा आप जरूर बताइए। और देखिए इससे आपको देखना बहुत अधिक क्वेश्चन, इसमें ज़्यादा तो नहीं, लगभग तीन चार क्वेश्चन आपके पेपर में फंस जाएंगे, इसलिए इसको बड़े ध्यान से दो तीन बार देख लीजिए वीडियो, बस समझ में आ जाएगा।